हेलो बच्चों, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम जगदीप है और मैं इकोनॉमिक्स पढ़ाती हूँ। मुझे पिछले 18 सालों से इकोनॉमिक्स पढ़ाने का एक्सपीरियंस है और कई सारे बोर्ड्स के बच्चों को मैंने पढ़ाया है। इसीलिए किस बोर्ड में किस हिसाब से आंसर लिखना है और किस तरह के आंसर्स लिखने से आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको पूरी तरह से हेल्प कर सकती हूँ। online classes की जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए नंबर पर आप मुझे कॉल या मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, तो बच्चों चलते हैं लेक्चर में। हमारे पिछले लेक्चर में हमने कार्डिनल मेजरमेंट ऑफ यूटिलिटी के बारे में पढ़ा था। ठीक है, हमने वो पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ा, हमने उसके सारे लॉज पढ़े और ये भी पढ़ा कि कार्डिनल मेजरमेंट के साथ साथ एक अलग अप्रोच भी है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के लिए, जिसे हम ordinal utility approach बोलते हैं। ठीक है, तो अब से जो वीडियो सीरीज़ में लेक्चर्स आएंगे ये सारे जो है ordinal utility approach से रिलेटेड होंगे। ठीक है, कॉन्सेप्ट में आगे जाने से पहले थोड़ा सा एक बैकग्राउंड उसका हम स्टडी कर लेते हैं, क्या है ये। सो ordinal utility approach जो है इनिशियली एक मैथमेटिशियन ने दी थी जिनका नाम था फ्रांसिस एजवर्थ, और उनके साथ में कई सारे इकोनॉमिस्ट्स भी थे जैसे परेटो था, फिशर था। और उसके बाद ट्वेंटियथ सेंचुरी में जे आर हिक्स और एलन ने इस ऑर्डिनल यूटिलिटी का डिटेल्ड फ्रेमवर्क जो है हमें दिया। ये ordinal utility approach जो है ये कार्डिनल यूटिलिटी अप्रोच को कम्प्लीटली डिसरिगार्ड करता है। ये कहता है कि भाई जो यूटिलिटी है, जो सेटिस्फैक्शन है एक कंज्यूमर कमोडिटी कंज्यूम करने के बाद जो डिराइव करता है, उसे हम न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं दे सकते क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल फिनोमिना है और इसे न्यूमेरिकल मेजरमेंट हम देने में असमर्थ हैं। यूटिलिटी को हम एब्सोल्यूट टर्म में मेजर नहीं कर सकते। ठीक है, इनका कहना यह है कि कंज्यूमर जो है combinations of goods and services जो वो कंज्यूम कर रहा है वो उनको एक रैंकिंग दे सकता है, कह सकता है कि भाई ये मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस का कमोडिटी है या ये कॉम्बिनेशन मेरी सेकंड प्रेफरेंस की कॉम्बिनेशन है, अकॉर्डिंग टू हिज प्रेफरेंस। उसको क्या अच्छा लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है, उसके हिसाब से वो उन कॉम्बिनेशंस को रैंकिंग दे सकता है, स्केल दे सकता है। ठीक है, इस ordinal utility approach को हम indifference curve अप्रोच बोलते हैं। ठीक है,
तो बच्चों अब हम देखेंगे मीनिंग ऑफ indifference curves. ठीक है, अब indifference curves क्या होते हैं? डेफिनेशन वाइज indifference curves का मतलब होता है graphical representation of various alternative combinations of bundles of two goods among which the consumer is indifferent. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि जब हम कंज्यूमर के उन चॉइसेस को ग्राफ के थ्रू रिप्रेजेंट करें उन दो कमोडिटीज़ के कॉम्बिनेशंस को जहाँ पे कंज्यूमर इनडिफरेंट है। इनडिफरेंट मतलब कंज्यूमर को फ़र्क नहीं पड़ता कि उसे कॉम्बिनेशन ए मिल रहा है या कॉम्बिनेशन बी मिल रहा है, ठीक है। क्यों क्यों इनडिफरेंट है कंज्यूमर? क्योंकि इन दोनों कॉम्बिनेशंस में या इन सारे कॉम्बिनेशंस में उसकी लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन जो है वो है सेम, ठीक है। तो जब आपको भी ऐसा कोई कॉम्बिनेशन मिलते हैं जहाँ पे आपकी लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन सेम है, तो आप भी एकदम इंडिफरेंट हो जाओगे कि आपको कॉम्बिनेशन वन मिल रहा है या कॉम्बिनेशन टू मिल रहा है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अल्टीमेटली मेरी जो हैप्पीनेस है, मेरी जो सेटिस्फैक्शन है वो सेम है, ठीक है। अब इसको इस टेबल के थ्रू हम दिखाएंगे। यहाँ पे मैं ये लिखना भूल गई हूँ, इसे लिखते हैं हम indifference curve schedule, ठीक है। अब ये जो indifference curve शेड्यूल है ये बेसिकली क्या दिखा रहा है हमें, उन वेरियस कॉम्बिनेशंस की जानकारी दे रहा है जहाँ पे कंज्यूमर को सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिल रहा है, ठीक है। इसके लिए इस कर्व का नाम है indifference curve. अब इस शेड्यूल को हम एक बार देख लेते हैं। तो कॉम्बिनेशन ए में कंज्यूमर के पास पंद्रह चॉकलेट्स हैं और उसके पास भाई एक पिज़्ज़ा स्लाइस है। अगर उसे एक पिज़्ज़ा स्लाइस ज़्यादा खानी है तो उसे कुछ चॉकलेट्स गिव अप करने पड़ेंगे। यहाँ पे कंज्यूमर ने पांच चॉकलेट्स गिव अप किए, किसमें? कॉम्बिनेशन बी में। कॉम्बिनेशन सी में कंज्यूमर ने अपनी पिज़्ज़ा की स्लाइस जो है एक और से बढ़ा दी, पहले दो थी अब तीन हो गई, और उसके लिए चॉकलेट्स गिव अप किए कितने? चार, ठीक। कॉम्बिनेशन फोर यानी कि डी में अब एक पिज़्ज़ा स्लाइस भाई इस कंज्यूमर ने एक और ऐड ऑन कर ली, खा ली, और उसके एवज में तीन चॉकलेट्स उसने सैक्रिफाइस कर दिए, छोड़ दिए, ठीक। कॉम्बिनेशन ई में कंज्यूमर ने एक पिज़्ज़ा स्लाइस और एक्स्ट्रा बढ़ा दी अपनी कंजम्पशन की, चार से वो पांच स्लाइसेस खा रहा है, जबकि चॉकलेट्स अब वो केवल दो ही सैक्रिफाइस कर रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमने कुछ नोटिस किया, हमने नोटिस किया कि वे कंज्यूमर ने इस केस में तो चलो उसने कुछ भी गिव अप नहीं किया कॉम्बिनेशन ए में, पर कॉम्बिनेशन बी में उसने फाइव चॉकलेट्स गिव अप करके एक पिज़्ज़ा स्लाइस गेन की। कॉम्बिनेशन सी में उसने फोर चॉकलेट्स गिव अप करके एक पिज़्ज़ा स्लाइस गेन की। कॉम्बिनेशन डी में उसने थ्री चॉकलेट्स गिव अप करके फिर से एक एडिशनल पिज़्ज़ा स्लाइस गेन की, और कॉम्बिनेशन ई में उसने टू चॉकलेट्स गिव अप किए एक और पिज़्ज़ा स्लाइस खाने के लिए। अब ये जो चीज़ है इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन। और अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें तो मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन जो है सैक्रिफाइस का, यानी कि जो चॉकलेट्स उसने गिव अप की हैं उसका जो रेट है वो डिमिनिशिंग है। पहले पाँच गिव अप किए, फिर चार किए, फिर तीन किए, फिर दो किए। ये कंज्यूमर गिव अप करने के कैटेगरी में रिडक्शन क्यों कर रहा है? क्योंकि एक लॉजिकल सी बात है, जो चीज़ आपके पास कम है वो आपके लिए बहुत प्यारी हो जाती है और आप उससे दूर होना पसंद नहीं करते, आपको वो अचानक से अच्छी लगने लग जाती है। पर जब वही चीज़ आपके पास काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में है तो उसको गिव अप करने में आप हेजिटेशन नहीं दिखाते। पर जब वो चीज़ आपके पास स्केर्स होती है, कम होती है, तब आप उसको उतना ज़्यादा गिव अप करना पसंद नहीं करते। इसे हम बोलते हैं diminishing marginal rate of substitution. ठीक है बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि इस साल मैं काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट नोट्स और क्विजेस रिलीज़ करूँगी। आई एम श्योर आपको ये सारे नोट्स और क्विजेस हेल्प करेंगे आपकी स्टडीज़ में और आपको अच्छे मार्क्स दिलाने में। ठीक, मेरा INSTAGRAM चैनल भी है जहाँ पे मैं रील्स अपलोड करती हूँ। अगर आपको इतने बड़े-बड़े वीडियोस के थ्रू पढ़ाई करने में बोर होता है तो आप मेरे INSTAGRAM चैनल पर जा कर के वहाँ से भी सीख सकते हैं। ठीक है, INSTAGRAM चैनल का लिंक आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, वहीं पे आपने जाना है। ठीक, तो बच्चों मिलते हैं अगले लेक्चर में। Bye now, take care.